नमस्कार दोस्तों, फिर से एक बार आप लोगों का Beauty Indu में बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आप लोगों के साथ एक ऐसा नुस्खा शेयर करूंगी जिसका इस्तेमाल करके आप जो अपने सर से जुओं को बिल्कुल दूर भगा पाएंगे। दोस्तों, जब हम कई लोगों के बीच में बैठे हुए होते हैं और अचानक से ही हमारे जो सर है उसमें से जुएं निकलने लग जाती हैं, तो फिर दोस्तों हमारी जो पर्सनैलिटी है उस पर बहुत ही ज़्यादा बुरा असर पड़ता है। लोग समझते हैं कि आप जो है अपने सर की सफाई नहीं करते, आप अपना ख्याल नहीं रख सकते। जुओं की वजह से ना सिर्फ दोस्तों आपकी पर्सनैलिटी पे बुरा असर पड़ता है, साथ ही साथ ये जो है आपके बालों को जड़ों से नष्ट करती है, बालों को डैमेज करती है और बालों की जो क्वालिटी है उसको ख़राब करती है। और इसके साथ ही साथ ये आपके बालों को बढ़ने भी नहीं देती, तो आपके बालों की रुकावट का एक कारण जुओं का होना भी होता है। आज मैं दोस्तों आप लोग के साथ एक बहुत ही नायाब नुस्खा शेयर करूंगी आपके जुओं को दूर करने के लिए। इसके एक बारी के ही इस्तेमाल से आप अपने सर से सारे जुओं को बिल्कुल दूर भगा पाएंगे, उनको बिल्कुल नष्ट कर पाएंगे। लेकिन इसके लिए आपको इस वीडियो को एंड तक फॉलो करना होगा ताकि आपसे कोई भी चीज़ मिस ना हो पाए। और प्लीज़ हमारे चैनल Beauty Indu को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए, नीचे बने लाल बटन को दबा दीजिए और उसके बाजू में बने नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर दीजिए ताकि जब भी हम ऐसी कोई खास वीडियो लेकर आएँ उसकी नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल सके। तो चलिए दोस्तों इस नुस्खे को बनाना शुरू करते हैं और फिर मैं आपको बताती हूँ कि आपको इसका इस्तेमाल किस तरीके से करना है। इस नुस्खे में जो पहली चीज़ हम इस्तेमाल करेंगे वो है इस तरीके से नींबू। नींबू को आपको यहाँ पर ले लेना होगा। इस तरीके से यहाँ पे नींबू को आपको ले लेना है। इतनी थोड़ी सी मात्रा आपको नींबू की लेनी है और इसके जो बीज है उनको आपको फेंक देना है। नींबू दोस्तों जुओं को मारने के लिए एक बहुत ही प्राचीन चीज़ है जिसका इस्तेमाल सालों से लोग करते आ रहे हैं अपनी सर की जुओं को दूर भगाने के लिए, क्योंकि ये जो है सिट्रिक एसिड का भंडार होता है जो कि आपकी जुओं को आपके बालों में चैन से नहीं रहने देता और उन्हें भगाने में मजबूर कर देता है। नींबू के बाद जो अगली चीज़ का आपको इस्तेमाल करना है वो है दोस्तों एलोवेरा जेल। इस तरीके से हम एलोवेरा जेल का इस्तेमाल करेंगे। ध्यान से देखिए कि एलोवेरा जेल की आपको कितनी मात्रा लेनी है। इस तरीके से एक चम्मच आपको एलोवेरा जेल को ले लेना है यहाँ पर, और अब आपको इन दोनों चीज़ों को मिला लेना है। एलोवेरा जेल का इस्तेमाल हमने इसीलिए करा है क्योंकि आपके बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा रहता है। ना सिर्फ कि आपके बालों की हेयर ग्रोथ को बढ़ाता है, साथ ही साथ आपकी जो सर है उससे जुओं को दूर करने के लिए भी हंड्रेड परसेंट कारगर रहता है। और सर की पूरी तरीके से सफाई करने के लिए एलोवेरा जेल दोस्तों एक बहुत ही बढ़िया चीज़ है। नींबू के साथ एलोवेरा जेल को डालने से आप देख सकते हैं ये इस तरीके से फट चुका है, पर दोस्तों यही ट्रिक है। अब हमें इसमें इस्तेमाल करनी है अगली चीज़ और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़, वो है दोस्तों विक्स। विक्स वेपोरब का आपको इस्तेमाल करना है। इसका इस्तेमाल हम इसलिए करें क्योंकि ये बालों के लिए अच्छी होती है, क्योंकि इसके अंदर मेंथोल मौजूद होता है और साथ ही साथ इसकी जो स्मेल है वो बहुत ही ज़्यादा स्ट्रांग होती है, जिसकी वजह से जुएं सांस नहीं ले पाती और उन्हें आपके सर को छोड़कर जाना ही पड़ता है। तो इसलिए यहाँ पर हम विक्स वेपोरब का इस्तेमाल करेंगे। ध्यान से देखिए इसकी मात्रा आपको कितनी लेनी है। इस तरीके से आपको इसे ले लेना है, बहुत कम, एक चौथाई आपको ये विक्स को ले लेना है यहाँ पर। और ये चक्कू की मदद से मैं इसे इस कटोरी में डाल लूँगी।
इसके बाद आपको इसको अच्छे से मिला लेना है। इस तरीके से ये नुस्खा हमारा तैयार हो चुका है। ये अच्छे से नहीं मिला है, लेकिन हम इसका ऐसे ही इस्तेमाल कर सकते हैं। तो जानते हैं आपको इसका इस्तेमाल किस तरीके से करना है। इस तरीके से आपको इसे लेना है और इस तरीके से अपने सर पर मसाज करते हुए इसका अप्लाई करना है। ये हंड्रेड परसेंट कारगर रहेगा आपके जुओं को दूर भगाने के लिए, उन्हें नष्ट करने के लिए। इस तरीके से मसाज आपको 10 से 15 मिनट तक करनी है। जिस भी एरिया पे आपको बहुत ज़्यादा खुजली मचती है वहाँ पे और अच्छे तरीके से आपको मसाज करनी है, क्योंकि जुए वहीं पर हैं। और उसके बाद आपको अपने बालों में इसे लगे रहने देना है और बालों को जुड़ा कर लेना है और फिर तकरीबन आधा एक घंटे तक इसे इसी तरीके से छोड़ देना। उसके बाद आप जो है अपने सर को धो लीजिए और फिर बालों को, गीले बालों को एक काट कर उसे कंघी कीजिए ताकि सारी जुएं जो है आराम से बाहर आ जाएं। तो इस तरीके से आपको इस नुस्खे का इस्तेमाल करना है। एक बारी के इस्तेमाल से आप देखेंगे आपकी जुएं कितनी तेजी से आपके सर से दूर भाग जाएंगी। ये था मेरी तरफ से आप लोग के लिए आज का नुस्खा। अगर ये वीडियो आप लोग को अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए और प्लीज़ हमारे चैनल को जरूर जरूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि ऐसी अच्छी अच्छी वीडियोस आपसे मिस ना हो पाए। मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें और स्वस्थ रहें।